गंगा और यमुना से घिराफ फतेपूर अपनी प्राचीन सांस्क्रतिक विरासत के लिए मशूर है इस सीट पर मुस्लिम वोटर्स किसी भी प्रत्याशी की जीत हार में हैं भूमिका निभाते हैं यहां के मुसल्मान मत दाताओं के मन में क्या है यह जानने के लिए न्यूस नेशन की टीम फतेपूर पहुची बड़े मियाग किदर चलेगी टीम पहुच चुकी है फतेपूर वो नगर जो की फतेमंद खान साब ने इसकी स्थापना की थी खास बात ये कि एक ओट सीट मानी आती है क्योंकि सादवी निरंज जोती यहाँ पर दो बार जित्ती हुई आई है और वहाँ खासतोर पर केंदर में मंतरी भी रही है इस बार नरेश उत्तम के साथ में उनका मुकाबला है और कहा जा रहा है कि ये हॉट सीट इसलिए भी है क्योंकि बीजेपी ने एक तरा से इस गड़ में सेंदमारी करके 2014-2019 में यहाँ पे सत्ता हासिल की थी क्या इस बार दूसरी पार्टियों को यहाँ मौका मिलेगा बड़े मिया इस बार क्या सोच रहे हैं चलिए फटेपूर से बड़े मिया किधर चले की शुरुआत करते हैं फटेपूर लोगसभा सीट पर पिछले दो बार से बीजेपी की जीत हुई है अब बीजेपी सीट पर हैट्रिक रचने की देहलीज पर खड़ी है लेगिन इस बार फटेपूर का मुखाबला कांटे की होने की उमीद है बीजेपी के टिकेट पर लगातार तीसरी बार साधवी निरंजन जोती चुनावी मैदान में है तो बेसपी से डॉक्टर मनीश सचान प्रत्याश्री है समाजवादी पाठी ने नामांकन के आकरे दिन यानि तीन मैई को इस्थानिय चेहरे के रूप में नरेश उत्तम पठेल पर दाव लगाया नरेश उत्तम समाजवादी पाठी के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष है पहले की सरकारों में सुरक्षा अच्छी थी या आपकी सरकारों में सुरक्षा अच्छी पहले की सरकारों में मेहलाय बाहर निकल पाती थी और साम से ही घर वाले चिंता करने लगते थी कि हमारी वेटी भी घर आई की नहीं आई आपकी सरकार में ये है कि महिला बाहर जाए रात में 12 बज़े भी आएगी तो कोई दिक्कत नहीं है वो सुरक्षी ताएगी आगे बढ़ रही है हर्चीजों में और इतना तो आदमी भी नहीं लेकिन इस बार हम चाहते हैं कि हमको भाजपा की सरकार में ही जादर जादर ओरतों को सहारा दिया जाए तो हमारा वोड भी उसी को जाना चाहिए महिलाओं के लिए रहुल गांदी बैतर है या मोदी जी बै करके इस बार उसको जादा है दिया क्या आपके मुद्धे हैं जिन मुद्धों पर वोड डाले जाएंगे मुद्धे यहीं है जो महिंगाई वाइला मसला है यहीं चीज सब सामने आती जाहिर है कि अगर 2019 के लोग सबाद चुनाव की बात की जाए तो बीजेपी की सादवी निरंजन जोती ने 5,66,040 वोड हासिल किये तो बीजेपी की सुपदेव प्रसाद ने 3,66,835 वोड के साथ दूसरा इस्थान प्राप्त किया कॉंग्रेस के राकेश सचान को 66,777 वोड ही मिले लेकिन इस बार के चुनावों में मुसलमान क्या सोचते हैं हमने उनी से जो उनको घ्यान ठीक से नहीं मिला है वो गुमराही है अगर उनको घ्यान सही से मिलता तो यह एतनी दूरदसा देश की नहीं होती बेरोजगारी के साथ साथ महंगाई इतनी बढ़ गई है कि किचन चलाना मुश्किल है कंडिडेट आपके सामने है बीजेपी के और कॉंग ही नहीं है क्योंकि वो अपने जिले के हैं आपके हिसाब से क्या मुद्दा होना चाहिए पतेपुर के लिए तो नई शिशा निती लागू जो हुई है उस पे सवाल है काफी लोगों को एजुकेटट को लेके सवाल है और महला उत्रीडन जादा हो रही है तो उस पे सवाल सबसे कौन आपकी सुरक्षा बहतर कर पाएगा अब तो बस मानिया ख्लेश यादो जी है और उनके प्रत्यासी उतारे गए बस वहां गठबंदन का मैं सपोर्ट कर रही हूं महां गठबंदन में जो भी प्रत्यासी हो मुझे क्या कहते केंदर की कुरसी बदलने में पूरा एम जोर लगा के बदलने का कारुं करूंगी बहतर काम को और करने मुझेतर कम जो है अपकी इंडिया गदबंदन जख ज़िए जी इडियबदन भी जपी नहीं ब्यदे़ि Meeting भी जपी से सार्व कर खान्यमने दस साल उनको बना करके देख लिए दस साल में हमारे यहां सबसे बड़ी समस्य अगर कोई है तो है सीवर लाइन, पाइप लाइन, हमारे यहां अभी बगल में महला है, आप देख लिजे पानी, अगर दस मिनट पानी गिर जाए, तो गांट से उपर पानी भर जाता है। प्रयाग राज मंडल में शामिल फतेपूर जला राजनतिक ग्रूप से बेहद आहम है, फतेपूर लोगसबाद सीट से पूर प्लाहन मंतरी विश्वनाथ प्रताप सिंग भी चुनाव लड़ चुके हैं, वो जब देश के प्लाहन मंतरी बने तो इस सीट से सांसत चुने जी देखिए राज के मुद्दे तो है हम ही हैं, और साथ में जो मुद्दे विकास के मुद्दे भी हैं, हमारे शेहर में बहुत विकास हुआ है, हमारी सांसत हैं मानी साधवी निरंजन जोती जी, उनके राज में 10 साल में बहुत शेहर में विकास हुआ है, और मेडिकल कॉ तो आपके डॉक्टर्स की अच्छी टीम एवेलेबल है तो अच्छा इलाज मिल पा रहा है लोगा बीजेपी ऐसा क्यों लग रहे हैं इस बहुत विकास किया है बहुत अच्छा काम किया है इस ते पहले किसी सरकार ने इतना अच्छा काम नहीं किया तो मुसल्मानों के लिए काम नहीं किया उससे आ आपको या आफके आसपास के लोगों को घर बिजली पानी सडक या अनाज। जो 80 करोन उन्होंने बढ़िया किया है यह बताई कि क्या है फतेपूर की हवा में इस वार्टेपूर के हवा में निरंजन जोती है दीदी जी राहुल गांदी कह रहे हैं एक लाख रुपए देंगे आपकी घर की महिलाओं को गरीबी मिटा देंगे एक जटके में अरे वह उनका जो है नहीं भाइजान तो हई है वह बताई है क्या बताई है क्या लग रहा है हवा में तो भाजपा है हर जगे लए अपकी बार 400 पार है एक बास कैल्कुलेशन समझना चाहते हैं कितना मुसल्मान है यहां पर मुसल्मान वोटर कम से कम 5 लाग होगा 4-5 लाग वोटर है मुसलिम बसकुछ नहीं बीजेपी ने काम किया है तो उसके लिए उसको पर वोट जाएगा अच्छा साथ वीजी ने दस साल से काम किया है धरम वगारा तो सिर्फ सब मीडिया और इसका बाते होती है बाकी हम लोग तो देख रहे हैं वो विकास अपने शहर में जो हुआ है दस साल म शनाफ मतीत में जोती निरंजन दि वार जोति निरंजन जी है दिवा में राहूल गांदी से कोई दिक्कत है क्या एक कामरे कता नीर्टी अक्ति ऋपने अ क्या लग रह रहारह है उसबर मौदी आ decreased मैं ऐं गगे इंशाललitting जे यह के अपसे हो गया अगर जिनके सरकार वह पेराईगी फटेपूर लोग सबसीट के तैच्छे विदान सबसीटे आती है इनमें फटेपूर जहानाबाद बिंदकी आयाशा खागा हुस्यान गंज विदान सबसीट शामिल है इस बार फटेपूर में इस्थानिया बनाम जो है दोजार चौबिस में फटेपूर में इस बार क्या लग रहा है निरंजन जोती यहां पर खड़ी है और दूसरे नरिश्मित्तल है जी वो सपागर बंद जी बुनना है इसलिए जो है तोड़ा जी नहीं है तो क्या है अलब जार टकर नहीं हो बाएगी यह बताईए क क्या लग रहा है इस बार दोजार चौबिस में बहुसी ने कार अच्छा कर रही गया उस्ताल बन सो को मुसल्मान हो या नोकड या नवकाद काम Hep is honest के मुकाबले क्या इस लिए इसमीर का मुसलिमाग दिमाग दिमाग चेंज हुआ है 2019 के मुकाबले आपकी मुसलीं मुद्सीं दिमाग भी को बाव नहीं चला योज ने अस्ता बराबर मिल लेंगे शाकों कर रहा है योगी मोधी से भी अच्छा कर रहे हैं आप कि दरह जाते हुए दिखाई दे रहे हैं पर क्या लग रहा है महौल क्या है कहा हवाओं में क्या फिजा किसकी खुश्बु है भाई खुश्बु तो देख अगर जाती समिकरण की बात की जाए तो फतेपूर में लोकसवा सीट में खरीब 19,50,000 मत दाता है S.C. वोटर 4 लाग, शत्री वोटर 3 लाग, ब्रामन वोटर 2 लाग, निशाद वोटर 2 लाग, मुस्लिम वोटर 1,5 लाग, वैशे वोटर 1.2 लाग और 11 खरीब 1.1 लाग है फतेपूर में खरीब 13 फिसदी मुस्लिम मत दाता हैं, इस बार मुस्लिम मत दाताओं का मूट क्या है? जिसे पब्लीक को फाइदा मिले। से भाइसा बता रहे हैं, क्या लग रहा है आप भी गड़बंदन की तरफ जाते दिखाई दे रहे हैं या कुछ और बदला हो है? जिसे और मेड़े बाइसा बताया कि पुराना वह है मेड़काली तो अब ही बना है? है हमारे यहां इससे पहले कभी मेटकल कालेज नहीं था के अलावा जो है आप कहते हैं विकास नहीं विकास तो देखिए आपको दिखाई देगा हमारे यहीं पर भी कम्ते कम 200 कालूनी जो है यहां पर भी दिया यह सामने बनी हुई है यह बगल में मेरे बनी हुई है वो दो क किया यह भोला भाई की कालूनिय मुसल्मानों के लिए जो बीजेपी ने किया वो किसी ने नहीं किया मुसल्मानों के साथ भाइद भाऊ तो नहीं होता था आफ आप रही आप आपको दिखा दे पुराना बदलते हुए फटेपुर देखा है ना हाँ ठीक हो तो हम गडबनन में देंगा फटेपुर सीट पर भले ही पिछले दो चुनाओं में हार जीत कांतर दो लाग के खरीब रहा हो लेकिन इस बार मुकाबला थोड़ा कड़ा हो सकता है क्योंकि समाजवादी पार्टी और कॉंग्रेस के बीच गडबनन है और इस सीट से एस्पी ने अपने प्रत्याशी को मैदान में उता रहा है लेकिन ब्यस्पी भी एक बड़ी सियासी ताकत है और वो चुनाओं का रुख मोड सकती है बड़े मिया किधर चले या फटेपूर से फिलहाल इतना ही लेकिन दूसरे जिले में जाएंगे और जानने की कोशिश करेंगे वहां के बड़े मिया दर असल किधर जा रहे हैं विचली सदीव सिंग के साथ सेद आमिर हुसैन न्यूस नेशन फटेपूर